नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Ashish Rathore. Indian rail dynamics channel में आपका स्वागत है। अगर आज आप मेरे चैनल पर नए आए हैं, कंटेंट पसंद आए तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दोस्तों, रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर के क्षेत्र में देश में बहुत सारा काम अभी होना बाकी है और बहुत सारा काम अभी चल भी रहा है। ऐसे में देश में जितनी भी स्टेट्स हैं उन सभी में कुछ ना कुछ रेलवे को लेकर अगर काम चल रहा है तो उसमें स्टेट्स की भागीदारी भी बहुत बन जाती है। मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे काफ़ी पैसा लगाने को तैयार है। कई जगहों पर स्टेट्स जो होती हैं वो सुस्त काम करती हैं और कई जगह पर स्टेट गवर्नमेंट अच्छा काम भी कर रही है। ऐसे में हमने उत्तर प्रदेश में भी कई जगहों पर देखा अच्छा काम हो रहा है तो उसमें उत्तर प्रदेश सरकार भी हेल्प कर रही है। हरियाणा में भी अगर ऑर्बिटल रेलवे की बात करी जाए तो उसमें भी स्टेट गवर्नमेंट ने काफ़ी अच्छा काम किया, रेलवे के साथ मिलकर के उनको सही टाइम पर सही ज़मीन प्रोवाइड कराई गई। तो ऐसे ही एक स्टेट की बात आज मैं करने वाला हूँ, वो है केरला। दोस्तों, केरला में हमारी दो vande bharat एक्सप्रेस आज चल रही हैं। ये दोनों हमारे देश की सबसे ज़्यादा कामयाब vande bharat एक्सप्रेस में से एक हैं और ऑक्यूपेंसी की बात करी जाए तो हमेशा फुल ही रहती है और 73 kmph की यहाँ पर एवरेज स्पीड से ये दोनों vande bharat ट्रेन चल रही हैं। तो आज केरला में लोगों ने बहुत अच्छे से एक्सेप्ट किया है vande bharat एक्सप्रेस ट्रेन को। तो ऐसे में जब रेलवे मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव जी की मुलाकात होती भी हाल ही में वहाँ के सीएम पिनराई विजयन और वी अब्दुरहीमन, जो कि minister in charge of railways हैं केरला में स्टेट के लिए, इस मीटिंग में उन्होंने काफ़ी सारी पॉजिटिव बातें करी हैं। अश्विनी वैष्णव जी से काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स के बारे में बात हुई। कुछ प्रोजेक्ट जो कि ठंडे बस्ते पे ही चले गए थे उनको दोबारा से जिंदा करने की भी बात की गई है। तो ऐसे में कुछ अहम बातें आपको बताना चाहूँगा। देखिए, जैसे कि third and fourth railway line के सर्वे के लिए भारतीय रेलवे को जमीन देने का वादा कर दिया है यहाँ पर सीएम साहब ने। क्यों? क्योंकि यहाँ पर third and fourth railway line का सर्वे चल रहा है भारतीय रेलवे की तरफ से। तो अगर दोनों मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे और स्टेट मिलकर के अच्छा काम करेंगे तो काफ़ी अच्छे से यहाँ पर रेलवे लाइन बेची भी जाएंगी आने वाले समय में। उन्होंने vande metro जैसी ट्रेन के लिए भी मांग करी है कि त्रिवेंद्रम, जिसको हम तिरुवनंतपुरम कहते हैं, वहां से बेंगलुरु के बीच में एक vande metro, जिसको नमो भारत रैपिड रेल के नाम से भी जाना जाता है, तो इस ट्रेन की उन्होंने मांग करी। और यहाँ पर जो vande bharat एक्सप्रेस 2 चल रही हैं इनको 16 कोचेस से 20 कोचेस में तब्दील कर दिया जाए, उन्होंने इसकी भी मांग करी है। और भारतीय रेलवे काफ़ी बड़ा प्लान लेकर के चल रहा है कि जहां जहां पर भी डिमांड ज़्यादा आएगी वहां पर 20 कोच की vande bharat का वर्जन आ जाएगा। और इसकी टेस्टिंग भी अच्छी खासी हो चुकी है और ये ट्रेन अब 20 कोच में प्रोडक्शन में आ चुकी है आईसीएफ में। एक डिमांड उन्होंने और करी है कि स्पेशल सर्विस के तौर पर एर्नाकुलम से बेंगलुरु के बीच में vande bharat ट्रेन एक बार चली थी। गवर्नमेंट का कहना है कि ये ट्रेन काफी पॉपुलर रही थी और काफी अच्छी बेनिफिशियल भी रही थी वहां के लोगों के लिए, तो इस ट्रेन को एज अ रेगुलर सर्विस के तौर पर भारतीय रेलवे इंट्रोड्यूस कर दे। तो यहां से पता लगता है दोस्तों कि स्टेट का कितना बड़ा रोल होता है। सिर्फ मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे ही अपनी स्टेट के अंदर बिछी हुई रेलवे लाइन्स को बढ़ाए ऐसा नहीं है, स्टेट कितना ज्यादा उत्सुक है इन सब चीजों के लिए वो भी इंपॉर्टेंट होता है, तभी तो बड़े बड़े प्रोजेक्ट वहां लगेंगे। अब यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट केरला के लिए जो के रेल नाम का एक बड़ा high speed rail project announce हुआ था, इसका डीपीआर रेडी हो चुका है और इसको कहते हैं silver line semi high speed train project, जो कि के रेल के नाम से केरला में जाना जाता है। 532 किलोमीटर का त्रिवेंद्रम से कासरागोड के बीच में ये बिछेगा, कई जगह पर एलिवेटेड भी होगा और कई जगह पर ग्राउंड पे। तो दोस्तों ये जो प्रोजेक्ट है इसके अप्रूवल की उन्होंने मांग करी है और ये देश का एक ऐसा पहला प्रोजेक्ट होगा जहां पर 200 kmph पर ट्रेन चलेगी। और इस ट्रेन की ऑपरेटिंग स्पीड आपको बता रहा हूं 200 kmph, और इसकी जो मैक्सिमम स्पीड होगी 220 kmph की होगी ट्रेन की इस स्ट्रक्चर पर चलने के लिए। और इस स्ट्रक्चर को जो डिजाइन किया जाएगा मैक्सिमम 250 kmph तक की यहाँ पर स्पीड में ट्रेन चलाई जा सकती है। तो दोस्तों मेरा क्या मानना है, देखिए NCRTC जैसा प्रोजेक्ट 160 kmph की जो ट्रेन आज हम लोग दौड़ा पा रहे हैं RRTS network में, ऐसे ही एक अनोखा प्रोजेक्ट ये भी है के रेल। अगर ये इंप्लीमेंट होता है आने वाले सालों में और यहाँ पर हम लोग अपनी स्वदेशी ट्रेनों को दौड़ा पाएंगे, जैसे कि BEML जो बना रहा है स्टैंडर्ड गेज की एक बहुत ही उन्नत टेक्नोलॉजी की हाई स्पीड ट्रेन, इस तरह की ट्रेनों को अगर हम अपने इन प्रोजेक्ट्स में इंट्रोड्यूस करा दें तो इससे एक आउटकम और निकलेगा कि जहां जहां पर बुलेट ट्रेन जैसा महंगा प्रोजेक्ट नहीं आ सकता वहां पर यह प्रोजेक्ट जरूर आ सकता है, क्योंकि 532 किलोमीटर की दूरी को जहां पर 10 घंटे से भी ज्यादा का समय लगता था तय करने में, वहां पर 4 घंटे में केवल ये दूरी तय हो जाएगी। ये इस प्रोजेक्ट का एक एम है। तो ये एक इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है, इसके अप्रूवल के लिए भी उन्होंने मांग करी है। तो I hope कि उनकी जितनी भी डिमांड्स है वो पूरी हो और केरला के लोगों को एक बहुत ही अच्छी सुपीरियर सर्विस मिल सके। और क्योंकि उनकी स्टेट भी काफ़ी अच्छा काम कर रही है, उनके सभी मुद्दों को रेलवे मिनिस्ट्री तक पहुंचा रही है, तो ऐसे ही और भी स्टेट्स को भी आगे आना चाहिए और अपने जितने भी जो प्रोजेक्ट हैं जो कि धीमे पड़ चुके हैं तो उनको भी तेज करने के लिए मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे से मांग करी जाए। और इसी तरीके से डायनेमिक काम होगा तो काफ़ी ज़्यादा फायदा होगा ओवरऑल इंडिया में सभी स्टेट्स के लोगों को। तो दोस्तों ऐसी ही जानकारी प्रोजेक्ट्स की आप लोगों को देता रहता हूं, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज के लिए इतना ही। वंदे मातरम, भारत माता की जय।